साथियों, आज अटल सिद्धी की इस धर्ती से मैं, यूपी के युवा साथियों को, यहां के हर नागरिक को एक और आगरह करने आया हूँ। आज अटी के बाद, हमने बराबर देखा है, आज अटी के बाद के वर्षों में हमने सबसे ज़्यादा जोर अधिकारों पर दिया है। लेकिन अब जब हम आजादी के 75 साल के और बढ़ रहे हैं, आजादी के दिवानों के सपनों को, आज अगर हम तोलते हैं, तो समय की मांग है कि अब तक भले हमने अधिकारों पर बल दिया हो, लेकिन अब वक्त की मांग है कि हमें अपने कर्तव्यों अपने दाईतियों पर भी उतना ही बल देना है ये बात मैं इसलिए कह रहा है क्योंकि उपी में जिस तरह कुछ लोगों ने विरोध प्रोदेशन के नाम पर हिंसा की सरकारी संपति को नुक्सान पहुचाया वो अपने घर में बैठ करके एक बार खुद को सवाल पूछे क्या उनका इरास्ता सही था उनकी प्रभुत्य योग्य थी ये जो कुछ जनाया गया बर्बात किया गया क्या वो उनके बच्चों को काम आने वाला नहीं था इस प्रदर्शन में हिंसा में जिन लोगों की मृत्य हुई जो सामाइने नागरी जख़भी हुए जो प्लीस वाले जख़भी हुए उनके और उनके परिवार के लोगों के प्रती पलबरम सोचें क्या बित्ती होगी और इसलिए मैं आगर करूगा कि जूटी अप्राओं में आकर हिंसा करने वालों को सरकारी संपति तोडने वालों को मैं बहुत आगर से कहना चाहूँगा कि बहतर सड़क बहतर ट्रांस्पोर्ट सिस्ट्रिम उत्तम सिवर लाइन नागरीकों का हक है तो इसको सुरक्षित रखना सापर सुथरा रखना भी तो नागरीकों का दाईत्व है हक और दाईत्व को हमें साथ साथ और हमेशा याद रखना है उत्तम सिख्षा सुलब सिख्षा हमारा हक है लेकिन सिख्षा के समस्तानों की सुरक्षा, सिख्षकों का सम्मान ये हमारा दायित्व भी है लेकिन डॉक्टरों का सहयोग और सम्मान करना हमारा दायित्व भी है सुरक्षित माहोल मिलना हमारा हक है लेकिन सुरक्षा के लिए जिम्मेदार पुलिस तंत्र के काम को सम्मान देना यहर नागरी का दाईत्व है हक की एक मर्यादा है दारिया है उसका एक दाईरा है सीमा है लेकिन दाईत्व की कर्तव्य की भावना बहुत ही व्यापक है साथियों ये भावना नागरिकों के साथ साथ सरकार के लिए सरकार के हर तंत्र के लिए भी उतनी ही जरूरी है सरकार का दाइत्व है ये है कि वो पांच साल के लिए नहीं बलकि पांच पीडियों को ध्यान में रखते हुए है कि यूपी सरकार अपने इस दाइत्व को निभाने का भरपूर प्रयास कर रही है हम अपना दाइत्व निभाए अपने लक्षों को प्राप्त करे यही सुशासन और यही आज का दिवस अटल जी को स्वरण करते हुए हम लोगों का संकल्प होना चाहिए यही जनता की अप हर इवाद पए कि हम सब को सिख्षा है